प्यारे बच्चो गुड मॉर्निंग सुभै की नौस्ते मानविकाल संगटन हरियना चैनल की तरफ से आपका अभिनंदन और स्वाकत है और यदि यह चैनल आपको पसंद आ रहा है और वीडियो अच्छी लग रही है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और जो वीड लाई गई है उसको भी लाई को सेयर करें आज का हमारा जो टोपिक है वो दूसरे जो पीछे टोपिक चल रहे हैं उनसे रेलेटिड है हम बोर्ड में जो सेकंड पेपर प्लस्टो का इंगलिस में आएगा उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं पहले हमने फ़स्ट उसमें अन 4-1 पिइस्टीज ओगा, 3-1 सिन पेपर सेने उस्ता होंगे, उनमें इसे दो करने होंगे और दस नमबर के होंगे उसके बाद second topic आपके पास grammar का कराया दस नमबर का grammar है और अगला topic हमें reader approach से लिया जिसमें दो पैस्टिज आएंगे आपके पास और दो पैस्टिज में से आपको एक पैस्टिज करना होगा किताब का पांच नमबर को होगा और पांच नमबर के question वैसे आपके पास से उस किताब से पुछे जाएंगे तो टोटल तस नमबर तो ये तीस नमबर का हुआ आगे हम section C के आज सकत करेंगे जिसमें main जो है reader है poetry के बारे बी poetry का जो stanza है और दो stanza होगी एक stanza करना होगा तो उसके नमबर भी पांच नमबर होगी तो read the stanza given below and answer the question that stanza को आपने पढ़ना है और answer the questions that follow और जो question दिए गया हों के answer को आपने follow pronoun का अनुसरण करना है यदी stanza को आप ज्याम से देखेंगे तो question काफी आपके clear हो देंगे own our own sore creams walls so उसमींसो तैन मद्यम जो मद्यम हो गई है cream rums की जो walls हैं दिवारे donation उन पर donation मींसो तैन दान देने वालों की सूची है sexpear heads जो sexpear का head है cloudless at down वो दिवारक के पास रखा है it is hanging on the wall civilized dome और जो सब है noon से हैं मकबरे है riding all cities जो सारे सहरों में जो घूम चुका है ballad घंटी सहित flowery tri-lis valley जो घाटी है फूलों की tri-lis घाटी जिसका नाम है open-handed map और जो संसार का नक्सा बनाया गया है हास से बिन स्केल के according the word it words बहास सारे संसार में है तो ये श्टेंजा है और इसका first question who is the poet of this poem कभी कोण है इस कविता का ये कविता के श्टेंजा आपने संजने होंगे ये कविता का जो श्टेंजा है an elementary school at slum poem से लिया है तो इसका step one spender कभी है next question है from which poem these lines have been taken कोण सी कविता से ये line ली गई है तो ये an elementary school classroom in a slum से ली गई है अगला question है whose name have been written on the walls दिवारों पर किन के नाम लिखे गई है the name of the teacher name of the students name of the donor अगर आप stanza को देखेंगे पहले में donation देने वोले को donation देने वोलों के नाम जो है सूची में है तो इसका answer है the names of the donors name of the donors ये सही इसका answer है अगला next question है इसमें where is the picture of Shakespeare head placed Shakespeare के जो head है सिर्फ उसकी तस्वीर कहां पर है it is hanging on the wall क्या वा दिवार पर है लटक रही है it is placed on our almaris in the almaris में है library में है कहां है तो इसका सही answer है it is hanging on the walls अगर आप उसको दोबारे से देखेंगे तो civilized people Shakespeare heads cloudless at downs तो दिवार पर जो है लटके वी है अगला question है name the valley mansion in the stanza इस stanza में कौन सी का टिका वर्णन किया गया है Trilays valley Himalayan valley Timbat valley कौन सी valley तो इसका सही answer है Trilays valley तो रोग इसका answer अगर आप देखेंगे ये third line में है Trilays valley तो प्यारे बच्चों ये stanza जो हैं दो आएंगे आपके पास दो पोईमों के और उन में से एक पोईम का जो है stanza का आपने answer देना है जो पांच नमबर का होगा तो अब आपके पास मैं दो बारे से repeat कर दियूँ पहले first question में तीन unseen passage बाहर से आएंगे जिन में से दो करने होगे 10 नमबर के second section B में grammar का 10 नमबर का portion होगा 20 नमबर और उसके बाद जो किताब के जो question होगे reader के reader prose के उसमें दो passage होगे एक passage करना होगा पांच नमबर का और passage के लावा उससे उस किताब से question पुछे जाएंगे आपको 5 तो 10 नमबर का होगा total 30 और ये poetry जो दो इसके stanza है उनमें से करना होगा ये पांच तो total नमबर अब तक 35 हुई है next वीडियो में दोसरा जो stanza है उसकी हम revision कराएंगे और फिर next वीडियो में आगे जो है इस जो paper sample paper है इसको complete कर देंगे जिससे आपको पता चल जाएगा कि exam में जो है second paper कैसे आएगा कैसे आपने इसको attempt करना है तो आप इस वीडियो के साथ channel के साथ लगातार जो है जुड़े रहें और आपको लगातार कुछ ना कुछ नई जानकरे जो है मिलते रहेंगे और जिससे exam में आपके लिए काफी सहब होगा जयू जाओा